दोस्तों, आज की कहानी है बहु अन्न जीवन का आधार है। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर रोज नया वीडियो। क्या बात है, बार बार फोन आ रहे हैं आपको और आप भी कुछ परेशान लग रहे हैं। सोना नहीं है क्या? रात के ग्यारह बजने लगे, सवेरे लेट उठेंगे और लेट हो जाएंगे। तनु नवीन को परेशान देकर पूछ बैठी, नवीन मैंने बताया था ना, यहाँ पास के गांव में एक शादी है जिससे हमारी बड़ी बुआ के लड़के अपने दोस्तों के साथ आने वाले हैं। तनु हाँ, अभी दो महीने पहले ही हमारी शादी में आए थे, बड़े मजाकिया से थे वे। नहीं हाँ पहचान गई, वो सब यहाँ नहीं आएंगे क्या? नवीन वैसे तो सब वहीं से लौटने वाले थे दो घंटे में घर, उनको जरूरी काम था इसलिए मेरे बार बार कहने पर भी आने को राजी नहीं हुए थे, पर अभी एक गड़बड़ हो गई है। तनु कैसी गड़बड़? नवीन वहाँ बारातियों ने हंगामा कर दिया, सब तितर बितर हो गए, पुलिस वुलिस बुलानी पड़ी, घर वाले उलझ गए, कोई सीरियस हो गया, शायद इन सब में कोई नहीं वहाँ संभालने वाला, भैया लेट ही पहुँचे हैं और खाना पीना कुछ समझ नहीं आ रहा है उन्हें, वहाँ गांव में होटल तो एक भी नहीं है। तनु हमारे घर से कितनी देरी लगेगी? नवीन आधा घंटा फिर भी। लेकिन तनु लेकिन क्या? नवीन हमारे घर में नियम है दस बजे के बाद कभी रसोई में कुछ नहीं बनता और नहीं माँ भाभी उठेगी बनाने, सारा दिन काम की थकान और ऊपर से इस वक्त कौन फिर से साठ साठ लोगों के लिए खाना बनाएगा। नवीन ने अब तक यही देखा था घर में मैं अब फोन ही नहीं उठाऊंगा, वो समझ जाएंगे और खुद ही लौट जाएंगे, दो घंटे तो लगेंगे उन्हें घर वापसी में। तनु कैसी बात कर रहे हैं आप, भैया बुआ जी के बेटे आपके बड़े भाई, वो आपको बार बार फोन कर रहे हैं, इसका मतलब कि उन्हें आपसे आशा है कि शायद हम मदद कर ले, रात का वक्त है, रास्ता लंबा, भूख भी लगी होगी, इतनी पास आकर भूखे वापस जाएंगे क्या? सोचिए उनकी जगह आप होते तो। रही बात माँ और दीदी की, तो उन्हें आराम करने दीजिए, मैं अकेली संभालूंगी। सात लोगों का खाना एक गृहिणी के लिए खेल जैसा है। हाँ पहले पता होता तो बाजार से कुछ अच्छा लाकर बनाते, पर अभी स्थिति वो भी समझ रहे हैं। पनीर है थोड़ी, वो भी मैंने सवेरे टिफिन के हिसाब से थोड़े छोड़े थे, काम आ जाएंगे। आपने सुना है ना सही, इतना दीजिए जाने कुटुंब समा, मैं भी भूखा ना रहूं, साधु ना भूखा जाए। ईश्वर के लिए मैं सबका हिस्सा होता है, वक्त बेवक्त हमें ऐसे छोटे छोटे काम संभालने पड़ते हैं। आप परेशान मत होइए, बहुत छोटी सी बात है। नवीन बुला लीजिए भैया को। अतिथि देवो भव। नवीन तुमने तो मेरे मन की बात कह दी, पर माँ से पूछ लूँ। माँ ने सुना नंद का बेटा आ रहा है तो मना कैसे करती, और बहू को मनाने में अंतरास भी नहीं। तनु समझ गई कि जेठानी जी ने नियम बनाए हैं। नवीन के फोन करती सभी झट से आने को तैयार हो गए। यहाँ तनु की जेठानी न चाहकर भी मदद करना नहीं निश्चय। अरे सवेरे की दाल रखी थी।
न। फ्रिज में थोड़ा पानी डालकर वहीं सोख देती हूँ। तुम रोटी बना लो, अचार पापड़ रख देंगे, हो गया। वैसे भी फ्रिज में सब्जियां एक भी नहीं है। कल बाजार है, आज कहाँ सब्जी रहती है। खाना पीना हो गया, अब कौन फिर से सारी चीजें बनाए। हम भी तो बन जाते हैं उनके यहाँ पर, कभी ढंग का संस्कार न मिलता। तनु की जेठानी आदतन बड़बड़ करने लगी। नवीन ने तनु को देखकर तसल्ली की, कहीं उसका विचार भी तो नहीं डगमगाने लगा। तनु ने मुस्कुराकर नवीन को अतिमान दे दिया, दीदी आप शायद तो आराम करो, मैं हूं ना, सब बन जाएगा। बादशाह खिलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हाँ, जब सब खाने बैठेंगे तब थोड़ी देर आ जाइएगा, उन्हें अच्छा लगेगा। तनु से यही तो सुनना था। जेठानी झट ऊपर कर में सोने चली गई। तनु ने आधे घंटे के हिसाब से जल्दी जल्दी आटा लगाया। उसने अपनी माँ से रसोई की हर बारीकियां सीखी थी। लहसुन अदरक का पेस्ट बना रखा होता, सभी चीजें यथास्तम न मिलती। खाने के बाद तुरंत सारी सफाई हो जाती। समय का प्रबंधन कर कम समय में भी कैसे मेहमान संतुष्ट किया जाए, तनु जानती थी। जल्दी से प्याज काटी और मिक्सी से ग्रेवी तैयार की। कुकर लगाया और रोटी सेकते सेकते ग्रेवी भी चलाती रही। आधे पौन घंटे में सब्जी, रोटी, दाल चावल सब लगभग तैयार ही था। अपनी अन्नपूर्णा वाली आदतों से उसने झटपट खाना तैयार कर लिया। अचार पापड़ निकाले। नवीन ने भी पूरी मदद की। तनु के तत्परता ने नवीन के दिल में एक अलग ही जगह बनाई। सभी ने आकर हाथ मुंह धोए, हालचाल पर चर्चा हुई। तब तक और समय मिल गया। जेठानी न चाहकर भी मदद करने आई और सभी ने खाना खाकर खूब धन्यवाद किया। अब आप सभी सपरिवार रहिए, हमें भी अवसर दीजिए, कहकर सभी मेहमानों ने आधी रात में विदाई ली। नवीन गाड़ी तक छोड़ने गया तो अकेले में उसे बड़े भाई ने धीरे से कहा, सही लड़की मिली तुम्हें, आपका भी ध्यान रखना। कुछ देर में सभी सोने चले गए। नवीन ने प्यार से तनु को अपने में समेट लिया और बहुत धन्यवाद किया और कहा, तुम तो साक्षात अन्नपूर्णा हो। आज उसकी पत्नी ने अपनी थकान भूलकर सबका दिल जीत लिया था। तनु के चेहरे पर फिर थकावट की जगह संतुष्टि और खुशी के भाव थे। सवेरे दोनों को जल्दी उठना भी था। रसोई उसके लिए सिर्फ एक भोजन पकाने की जगह नहीं थी, परिवार के हर सदस्य की परवाह और उसके प्रति प्रेम की पहली अभिव्यक्ति हर घर में रसोई से होती है। रिश्तों की नींव रखने की इससे बेहतर जगह कोई नहीं थी। हर वो माँ, बहन या बेटी जो अपनों के लिए रसोई बनाती है, साक्षात अन्नपूर्णा होती है। अन्न जीवन का आधार है और इस आधार को संभालने वाली रसोई कभी साधारण नहीं होती। रसोई एक फूल है, अपनेपन और परवाह को अपनों तक पहुंचाने का। रसोई एक द्वार है, दूसरों के दिल तक पहुंचाने का। रसोई एक बगीचा है, जिस तरह एक माली फूलों को विविध तरीकों से कवारी बध कर नाना प्रकार से सजाता है।
गृहिणी भी अपनी रसोई में नाना प्रकार की खुशबू समेट रखती है। हर बगीचे की तरह हर रसोई में खास होती है। रसोई एक प्रयोगशाला है। कोई भी इंसान सब सीख कर जंच नहीं लेता। रसोई में पहली बार कदम रखती सब परिपक्व नहीं हो पाती। यहाँ कुशल गृहिणी भी अपने बच्चों की खुशी के लिए नित नए प्रयोग करने से नहीं बचती। कभी कुछ बेहतर बन पड़े तो वो भी खुशी से झूमने लगती हैं। रसोई एक वो भवन भी है। कभी जब रसोई में चाकू से काटने की आवाज़ तेज आने लगे या बर्तन जोर जोर से बजने लगे तो समझ जाइए गृहिणी कुछ कहना चाहती है। रसोई एक संसार है। कोई कितना भी बड़ा महल बना ले, स्त्री की आत्मा उसकी रसोई में बसी होती है। वो भले खुद ना कर पाए लेकिन अपना परिवार की हर सदस्य की पसंद नापसंद का ख्याल रखना नहीं छोड़ती। रसोई तक पूरा संसार है। माँ सासू माँ से विरासत में मिली नसीहतों के साथ साथ सभ्य के अनुभव का संरक्षण या रिश्तों को मजबूत बनाना है। पसंद नापसंद का लंबा मेला भरता है या रसोई पक्की शैली है। हम महिलाओं के सारे सुख दुख तनाव थकान हंसी खुशी योजना विचार और चेतना सभी यहाँ बसी हर एहसास साझा करती है हमारी रसोई। हमसे ये ना हम मन खाली सा लगता है। जिस रसोई में अन्नपूर्णा होती है उस घर का भंडार कभी खाली नहीं होता। हालात कैसे भी हो पर कोई भूखा नहीं।